शरद पवार का साथ छोड़कर अजित पवार कुछ विधायकों के साथ बाहर आ गए, जिसके बाद उन्होंने मंत्री पद की शपथ भी ली। अजित पवार फिलहाल उप मुख्यमंत्री है और उन्हें हाल ही में अर्थ खात दिया गया है। अब अजित पवार के उप मुख्यमंत्री बनने के बाद भी उनके मुख्यमंत्री बनने की चर्चा थमती नजर नहीं आ रही है। अजित पवार के जन्मदिन के मौके पर जलगांव जिले में बैनर लगाए गए हैं और इस बैनर पर लोगों के मन में भावी मुख्यमंत्री की बात लिखी जा रही है। अजित पवार के कट्टर समर्थक जिला परिषद सदस्य रविंद्र पाटिल ने ये शुभकामनाएं बैनर लहराए हैं। अजित पवार के एनसीपी से बाहर निकलने के बाद सबसे पहले जलगांव जिले के एनसीपी कार्यकर्ताओं में से एक रविंद्र पाटिल ने अजित पवार के प्रति अपना समर्थन जताया। अजित पवार के समर्थन में जलगांव जिले में रविंद्र पाटिल ने भी जयकारा लगाया। वहीं रविंद्र पाटिल ने अजित पवार को जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए जलगांव जिले में भावी मुख्यमंत्री अजित पवार के नाम के बैनर लगाए हैं। रविंद्र नाना पाटिल ने भुसावल और जलगांव दो जगहों पर ऐसे बैनर लगाए हैं। जलगांव शहर में एनसीपी कार्यालय की ठीक सामने व्यस्त आकाशवाणी चौक पर हाईवे के बगल में लगा बैनर हर किसी का ध्यान खींच रहा है, जबकि एनसीपी और कांग्रेस के दफ्तर पर अभी भी शरद पवार गुट का कब्जा है। वहीं इस दफ्तर के सामने लगा अजित पवार का बैनर चर्चा का विषय बना हुआ है। इस बैनर की एक और अहम बात है कि ये इसमें शरद पवार को छोड़कर अजित पवार बाहर थे, लेकिन चूंकि इस बैनर पर शरद पवार की तस्वीर भी नजर आ रही है, इसलिए ये राजनीतिक चर्चा का विषय बन गया है। Bureau report, BCN news.